यद्यपि मेघनाथ ने आप दोनों भाइयों को नागपास में बांध लिया था, हम लोगों ने आशा छोड़ दी थी, परंतु पंक्षीराज गरुड़ ने आकर के आप दोनों भाइयों को नवजीवन प्रदान किया है। प्रभु, आप जिस पर कृपा करते हैं वही विजयी होता है और उसी के यश तीनों लोकों में उजागर होता है। सो आज आपकी कृपा से हमारे सारे मनोरथ सफल हुए।
लेकिन राम की प्राण प्रतिष्ठा पर भी सवाल है। अभी तीन दिन बाकी है, अगर वीडियो वहां तक पहुंचता है तो राम की प्राण प्रतिष्ठा में मैं चाहूँगा जामवंत का भी आगमन हो और जामवंत भी उस मंच पर दिखें तो जनता के बीच में इनका भी रोब कुछ अलग रहेगा। कुछ दोस्तों नमस्कार, आप देख रहे हैं Hindustan ki bat, मैं हूं आपके साथ रमन। उत्तर प्रदेश के जनपद भदोही में है और भदोही में भी एक से बढ़कर एक प्रतिभाएं यहाँ हैं, जिन प्रतिभाओं के लिए आज मैं यहाँ मौजूद हूँ। हमारे साथ बातचीत करने के लिए Ramanand Sagar द्वारा रचित एक ऐसा धारावाहिक जो Ramayan, जहाँ लाखों लाखों लोग देखने के लिए वहाँ इकट्ठा होते थे। एक समय था कि दूरदर्शन के चैनल पर उसका टाइमिंग फिक्स किया जाता था, जहाँ देखिए वहाँ लाखों लाखों लोग भीड़ लगाकर देखने के लिए उसे तरस जाते थे। हमारे साथ बातचीत करने के लिए उसी Ramayan में जो जामवंत का रोल किए हैं, हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं। आप लोग जैसा कि जान भी रहे हैं कि अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर चर्चाएं इस समय सोशल मीडिया और सुर्खियों में बड़ा तेजी से ही चल रहा है, लेकिन अभी तक इनको निमंत्रण पत्र नहीं मिला है। उसी पर्पज में बातचीत करूंगा। एक हल्का रोल जामवंत का नहीं होता है। बहुत स्वागत है सर आपका मेरे चैनल पर।
जय श्री राम। आपके Hindustan ki bat News के लिए मैं बार बार आपके दर्शकों को नमन। जय श्री राम।
सौभाग्य मेरा भी सर आपसे बातचीत करने का। एक अच्छा रोल रहा, छोटा पोस्ट भी नहीं होता है, जामवंत का एक बड़ा रोल माना जाता है Ramayan में। क्या लग रहा है, क्यों किसी के दिमाग से उतर गया है कि आपको क्या लग रहा है इस निमंत्रण पत्र को लेकर?
अब ऐसा नहीं, दिमाग से उतरने वाली बात नहीं है, न तो भूल भुलैया वाली बात है। कुछ और कारण जैसे लिस्ट में वहाँ मेरा नाम न पहुँचा हो कि मैं यहीं का हूँ, भदोही सुरियावा हरिहरपुर का रहने वाला हूँ, श्रीकांत Rajshekhar उपाध्याय।
जी। जी।
कोई बात हो सकती है, नहीं तो निश्चित तौर से बुलाया जाता। हला आज भी, भी तीन दिन बाकी है, इंतज़ार कर रहा हूँ, कहीं न कहीं से कुछ निमंत्रण आएगा। डीएम कार्यालय से कल पत्रकार बंधु समाचार दिए हैं कि गुरुदेव यहाँ पर आपका स्वागत समारोह करने की योजना बनाई जा रही है।
जी।
एक दिन दो दिन में आपको यहाँ कार्यालय में बुला करके सम्मानित किया जाएगा।
जैसा कि देख सकते हैं कि Ramayan में जो रामानंद द्वारा बनाया गया धारावाहिक Ramayan है, उसमें काम किए आज जामवंत का रोल किए थे हमारे ही क्षेत्र के लगभग जनपद भदोही के रहने वाले हैं। मैं बताना चाहता हूं कि आज वही अयोध्या में जहां अरुण गोविल और सुनील लहरी, दीपिका चिखलिया जी जहां लगातार सोशल मीडिया और सुर्खियों में देखी जा रही हैं। चाहिए तो ये था सभी प्रशासनिक लोगों को और कहीं न कहीं जो हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और तमाम पॉलिटिकल नेता हैं कि जो Ramayan में सभी जो पात्र थे उनको बुलाकर यहाँ सम्मानित किया जाए, क्योंकि आज भी उस Ramayan की चर्चाएं क्षेत्रों में और घरों में की जाती हैं। तो इस निमंत्रण का कहीं न कहीं न मिलना दुख तो दुख नहीं है महाराज जी?
नहीं, दुख नहीं आने से क्यों दुखी हो? हमारे प्रभु श्री राम का कार्य हो रहा है, हम तो, तो प्रसन्नता है। हाँ, अगर वहाँ बुला लिया जाता तो अति प्रसन्नता होती। अंतर इतना है कि जो कार्य वहाँ जा कर के यहीं रह कर के ये उनका ही कार्य है ना कि सोशल मीडिया पे बने हुए हैं हमारे साथ आप लोग ते तो एक बरीता ही, लेकिन वहाँ पहुँचने पे एक दिव्यता आती कि Ramayan के जामवंत की भी यहाँ हाजिरी हो चुकी है। चाहे वहाँ से श्री राम का काम करूँ या यहाँ से, वहाँ सम्मानित होता, एक आनंदित होता, फिर भी कोई बात नहीं, प्रभु श्री राम की जय थी, जय होती रहेगी।
लेकिन जो Ramayan आप लोगों का जो धारावाहिक था वो आज कहीं न कहीं देखा जाए तो एक अलग अंदाज में नज़र आता है। लोग उसी को ओरिजिनल मानते हैं और कहीं कहीं अभी देखते हैं आप तमाम ऐसे बैनर जो बाज़ारों में भी बिकते हैं, उसी सुनील लहरी और जो आपके अरुण गोविल जिन लोगों का ही तस्वीर दिखाया जाता है। क्या मानते हैं आपका जो धारावाहिक था वो ओरिजिनल नज़र आता है?
वो दौर अलग था। Ramanand Sagar जी की आत्मा उसमें निचोड़ करके उन्होंने लगा दिया था। उनकी लेखनी ने जो डायलॉग लिख दिया, जो संवाद लिख दिया और या जो कलाकार अदायगी कर गए अपने श्रम के द्वारा, वो अमिट है, कभी नहीं मिट सकता। बहुत से Ramayan बने बन रहे हैं लेकिन वो चीज़ नहीं आ पा रही है जो Ramanand Sagar के द्वारा Ramayan बनाई गई थी। अरुण गोविल जी आज भी राम लगते हैं, सुनील लहरी आज लक्ष्मण लगता है, दीपिका चिखलिया माता सीता ही लगती हैं, जामवंत जामवंत ही लगता है, Rajshekhar उपाध्याय। जितने किरदार थे वो अमर हो गए हैं, चाहे कुछ भी हो।
जैसा कि एक चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं कि Rajshekhar उपाध्याय जी हैं जो Ramanand Sagar द्वारा Ramayan धारावाहिक जो ओरिजिनल बनाया गया है उसमें जामवंत का रोल किए हैं। लेकिन भव्य जो राम मंदिर पर अयोध्या में प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है 22 जनवरी को, वहाँ ये कहीं न कहीं निमंत्रण पत्र अभी तक प्राप्त नहीं कर पाए हैं। अभी तीन दिन है, कर रहे इंतजार कर रहा हूँ। क्या आशाएं हैं अंदर से मिल सकता है निमंत्रण?
देखो, आशा बड़ी प्रबल चीज़ होती है और आशा ही जो है न हो तो आदमी बुझ जाता है तो किस काम का।
आशा ही आगे बढ़ाती है इंसान को और आशा अमर भी कर देती है।
जी।
अगर आपके अंदर आशा जागृत नहीं है तो मनोबल आपका टूट जाएगा। तो हाँ, आशा जाग, हर इंसान की जागृत रहना चाहिए कि नहीं मेरा काम आज नहीं तो कल होगा, कल नहीं तो परसों होगा, और न हो तो भी निराश नहीं होना चाहिए।
यानी आशा जागृत है आपके अंदर।
निराशता से आदमी कूपमंडूक बन जाता है।
अच्छा जामुन जी, एक चीज़ और मैं आपसे पूछना चाहूँगा, क्योंकि आपका रोल जामुन रहा इसलिए जामुन मैं कह रहा हूँ। मैं पूछना चाहता हूँ कि जो राम का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है, ऐसा लग रहा है कि राम इसी टाइम आ रहे हैं जो 22 जनवरी का डेट रखा गया है।
ये देखिए, सही सही इस भारत भूमि धरा का ये प्रकार से फिर भारत भूमि जैसे देवता लोग भी यहाँ जन्म लेना चाहते थे।
जी।
500 वर्षों का तगड़ा संघर्ष, न जाने कितने खून खराबा हुए, कत्लेआम हुआ। तो भगवान जिसको निर्धारित कर देते हैं वही इस चीज़ की बीड़ा उठा करके आगे बढ़ता बढ़ाता है।
जी।
मैं तो यही कहूँगा, योगी आदित्यनाथ जी और हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को भगवान ने वो बीड़ा थमा दिया है कि जाओ बेटा, आशीर्वाद दे रहा हूँ, तुम सफल हो गए।
अच्छा।
इसके अलावा बहुत सारे राजनेता लगे, बहुत सारे राजनीतियाँ लगी, आज भी वही टीका टिप्पणी कर रहे हैं, ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए। तो उससे क्या फ़ायदा? सब मिल करके इस भारत भूमि को राममय बना देना चाहिए कि आओ यार, हम सब साथ हैं।
तो जब आपने रोल किया था और जामुन जी, अगर आप अब कहीं जाते हैं, क्या लोग परिचय बताना पड़ता है कि लोग जान भी जाते हैं?
नहीं, जान जाते हैं, पहचान जाते हैं कि Ramayan के जामवंत आए हैं। जैसे आप यहाँ आए तो आजू बाजू के लोग जानते हैं, दूर दूर के लोग जानते हैं।
जी।
तैसे हमारा देश धन्य है कि हमको भी जानता हो।
लेकिन जिस समय पर प्रस्तुत किया जाता था, एक छोटा कहीं न कहीं कार्यक्रम नहीं होता था। दूर दूर के लोग कहीं न कहीं किलोमीटर के अलावा चार छः किलोमीटर से लोग आते थे टीवी या वगैरह देखने के लिए। कितना इसमें दम था? आप तो हालांकि उसमें कहीं न कहीं कार्य भी किए हैं।
बिल्कुल सही बात है। रेलवे स्टेशन पर गाड़ियाँ रोक दी जाती थी और यात्री जो है रेलवे स्टेशन पर Ramayan देखते थे। चौराहा जाम हो जाता था, कहीं न कहीं दुकानों पे खड़े होकर देखते थे, दुकान वाले टीवी ऑन कर देते थे। तो राममय दुनिया बन गई थी, उससे धर्म में सुधार आया था। बीच में फिर लड़खड़ा गया। अभी जब से ये राम मंदिर बनने का नींव डाल दी गई, तब से ऐसा लग रहा है फिर एक बार धर्म जागृत होने की दिशा में अग्रसर हो रहा है।
मैं चाहूँगा जो आपके कुछ डायलॉग रहे हों जामवंत की, मैं जो आपका स्क्रिप्ट रहा हो, कुछ दर्शकों तक परोसें, क्योंकि दर्शक भी चाहते हैं उस चीज़ को आज सुनना।
मेघनाथ राम लक्ष्मण को नागपाश में बांध लेता है।
जी।
नागपाश में बांधने के बाद हनुमान जी चले जाते हैं आकाश। पक्षी राज गरुण को लाने के लिए लोग हताश निराश हो जाते हैं। वो गरुण को लेके हनुमान जी आते हैं। गरुण पाश यानी नाग पास से वो नागों को काट देते हैं। जब भगवान उठते हैं, उनकी तो लीला थी। बोले अरे क्या हो गया था, हम लोग सो गए थे क्या, तुम लोग इतने हताश निराश क्यों खड़े हो? तब जामवंत बोलता है, यद्यपि मेघनाथ ने आप दोनों भाइयों को नागपाश में बांध लिया था, हम लोगों ने आशा छोड़ दी थी, परंतु पंक्षीराज गरुड़ ने आकर के आप दोनों भाइयों को नवजीवन प्रदान किया है।
तो देख सकते हैं कि आपके साक्षात वो जामवंत हैं जो रामानंद द्वारा बनाया गया धारावाहिक Ramayan, जो एक ऐसा Ramayan था कि अपने ज़माने में अच्छी अच्छी पिक्चरें भी फेल हो गई हैं। बताया जाता था कि जब ये टीवी पे चलता था और पहले की टीवियाँ भी शादी होती थी और वह जब चलाई जाती थी तो दूर दूर के लोग रात बिरात भी भागकर उस धारावाहिक को देखने के लिए आते थे। तो इससे कुछ आप राम से कभी कुछ कहे हैं अपने धारावाहिक में, मैं वो भी चाहूँगा थोड़ा सा बताएं।
हनुमान जी लंका दहन करके, लंका का तहस नहस करके, सीता माता का सुध ले करके समंदर के इस पार आते हैं।
जी।
सारे बानर भालू हर्षित होते हैं। तो ऋष्यमूक के पर्वत पर राम लक्ष्मण दोनों भाई सुग्रीव के साथ बैठे थे।
जी।
तो हनुमान जी आते हैं सीधा प्रभु के चरणों में भावावेश होकर के कि मैं कार्य कर लिया, उनके चरणों में गिर पड़ते हैं।
जी।
और इतने भावुक हो जाते हैं, उतना ही भावुक राम जी हो जाते हैं, उनके आंखों में पानी आ जाता है, उनके सर को सहला रहे हैं, न तो हनुमान जी बोल रहे हैं और न तो प्रभु श्री राम। तो जामवंत की तरफ देखते हैं डबडबाई आंखों से, तब वहाँ जामवंत बोलता है, प्रभु आप जिस पर कृपा करते हैं वही विजयी होता है और उसी के यश तीनों लोकों में उजागर होता है।
जी बताएं।
सो आज आपकी कृपा से हमारे सारे मनोरथ सफल हुए।
देख सकते हैं कि अपने पुराने स्क्रिप्ट को आज भी जामवंत जी नहीं भूल पाए हैं। अच्छा, कुछ जो पुरानी यादें हैं आप क्या भूल पाए हैं जो Ramayan में कि आज सब यादें हो गई हैं बात करते करते?
<laughs> वो दौर अलग था, ये दौर अलग हो गया है। संघर्ष काल के जीवन की बातें अमिट रहती हैं, दिमाग से नहीं जाती हैं, क्योंकि वो एक एक कदम फूंक फूंक के आगे बढ़ना चाहता वो बढ़ता है।
जी।
जब बढ़ता है तो पीछे की यादें वो सजीव उसके मानस पटल पर चित्रित रहती है।
अच्छा, अगल बगल के लोग भी जब देखते होंगे तो बताए होंगे कि अरे Ramayan में तो जामवंत हमारे बगल के लोग बने।
हाँ, ऐसा लोग कहते हैं कि जैसे चर्चा चलती, बोले वो तो हमारे गांव के हैं, हमारे पड़ोसी हैं, हमसे उनका बहुत अच्छा गहरा संबंध है, या दूर के भी लोग जानते हैं, मैं उनके घर को जानता हूँ, उनको जानता हूँ।
जी।
ये तो उमंग की बात है कि लोग जुड़े हुए रहते हैं मुझसे।
जी।
तो परिवार में भी खुशी होगी जब आपने रोल किया, परिवार के लोग भी देखे होंगे तो कहे होंगे कि हमारे परिवार में ऐसे लोग भी हैं।
भाई परिवार के लिए तो ये सब हमारा बलिदान था कि मैं जा रहा हूँ, घर परिवार तुम संभालो, मैं कुछ करके ही लौटूंगा, तो खुशी तो मिलेगी ही ना उनको न कि हमारा भाई, हमारा पुत्र, हमारा पति, हमारा फला, हमारा ये आज अमर कर दिया हम लोगों के परिवार को, तो खुशी तो होती ही है ना।
जी। जी सब ठीक है, लेकिन जो राम का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है, जब अरुण गोविल और दीपिका चिखलिया और सुनील लहरी की तस्वीरें जब एक तरफ से दिखती हैं तो गाना बजता है कि सजा दो घर को गुलशन सा मेरे सरकार आए हैं। काश अगर जामवंत सहित तमाम जो पात्र आज जीवित हैं Ramayan के, अगर इनको भी प्राण प्रतिष्ठा में निमंत्रण मिलता तो कुछ और होता, क्योंकि इनकी भी इच्छाएं हैं प्राण प्रतिष्ठा में अगर हमको निमंत्रण मिलता, अगर हम भी मौके पे जाते, लोग कुछ और सोचते। मैं भी बताना चाहता हूं कि एक छोटा रोल नहीं होता है जामवंत का, आप लोग भी Ramayan देखे होंगे और आज भी Ramayan उसी अंदाज में आप देखेंगे। ये भले बूढ़े हो गए हैं लेकिन रोल इनका हरदम जीवित रहेगा। जब आप देखेंगे जामवंत उसी भेष में मिलेंगे।
जामुन बूढ़ा था ही, आज मैं बूढ़ा हो गया हूँ, लेकिन वो आवाज़ हमारे अंदर आज भी विद्यमान है।
मैं चाचा श्री और चाहूँगा कोई आपका पर्सनल ना नहीं, मैं एक जो पर्सनल आपका सबसे फेमस रहा हो, थोड़ा सा दर्शकों तक परोसें।
गला पकड़ लेता बेटा मैं। सारे डायलॉग फेमस हैं। रावण जब मर जाता है, मंदोदरी भाग के आती है, जितनी पटरानियां रावण की थी सब, अब उसमें मंदोदरी मेन थी, छाती पीट के रोती है।
जी।
विभीषण अलग हो जाते हैं, विभीषण को भी भला बुरा कहती है। तब वहाँ जामवंत आगे जाता है और उसको ढांढस बताता है। पुत्री, यद्यपि मैं तुम्हारा वंशज हूँ, मुझे कहने का अधिकार तो नहीं है, वंशज होने के नाते कह रहा हूँ। जीव अकेला धरती पर आता है और अकेला ही धरती छोड़ के जाता है। पुत्री, इस समय तुम रो धोकर उनकी आत्मा को दुखी मत करो। इस समय इनके शरीर की अंत्येष्टि क्रिया करो।
देख सकते हैं कि पुराने स्क्रिप्ट को भूल भी नहीं रहे हैं, अपनी भाषाओं में अपनी मुंह से खुद बता रहे हैं। और जनपद भदोही के रहने वाले हैं, समय तो बिताए मुंबई में, लेकिन आज ये घर का आनंद भी ले रहे हैं। लेकिन राम की प्राण प्रतिष्ठा पर भी सवाल है, अभी तीन दिन बाकी है, अगर वीडियो वहां तक पहुंचता है तो राम की प्राण प्रतिष्ठा में मैं चाहूँगा जामवंत का भी आगमन हो और जामवंत भी उस मंच पर दिखे तो जनता के बीच में इनका भी रोब कुछ अलग रहेगा। कुछ विचार देना चाहेंगे चलते चलते?
जय श्री राम। अब पब्लिक की इच्छा के साथ साथ सरकार की भी प्रबल इच्छा होनी चाहिए। बाकी जय श्री राम, नमन सबको, जय श्री राम।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ बातचीत करने के लिए। Ramanand Sagar से रचित जो Ramayan बनाया गया था, Rajshekhar उपाध्याय जी थे जो जामवंत का रोल किए हैं, जनपद भदोही के, मैंने बातचीत किया है। बहुत बहुत धन्यवाद। तब तक देखते रहें Hindustan ki bat. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।